Welcome students, SPVM school, topic narration, class ninth, part two. जैसा कि आप जानते हो कि हम NARRATION के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, तो अभी हम उनके जो रूल्स हैं उनके बारे में आपको जानकारी दे रहे हैं। इसी को जारी रखते हुए अब हम पहला नियम यानी कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करने का पहला नियम आपके सामने लिखने जा रहे हैं। फर्स्ट नियम है रिपोर्टिंग वर्ब की वर्ब का टेंस चेंज नहीं होता। रिपोर्टिंग वर्ब जो होती है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई थी कि रिपोर्टिंग वर्ब कौन सी होती है। रिपोर्टिंग वर्ब की वर्ब का टेंस चेंज नहीं होता। इसी प्रकार दूसरा पॉइंट है हमारा, यदि रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट दिया गया हो, ऑब्जेक्ट दिया गया हो तो यानी कि जैसे ऑब्जेक्ट दिया होता है ही सेड टू मी, तो वो मी जो है वो ऑब्जेक्ट है। यदि ऑब्जेक्ट दिया गया हो तो से को, अगर से है तो से को टेल में चेंज करेंगे, यदि सेज दिया होगा तो उसे टेल्स में चेंज करेंगे, और अगर सेड दिया होगा तो उसे सेड टू, सेड टू दिया गया होगा सेड तो उसे टोल्ड, आस्क्ड या ऑर्डर्ड, वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। जैसे टोल्ड तो आएगा साधारण असर्टिव सेंटेंस में, आस्क्ड का प्रयोग आएगा इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में, और ऑर्डर्ड का अन्य सेंटेंसेस में। वो हम उसके बारे में आगे आपको जानकारी देते रहेंगे। इसके बाद है कि इसमें सेड के साथ अगर टू दिया होगा तो टू को हटा देंगे, टू को हटा देंगे, टू नहीं लगेगा साथ में। तो सेड टू है तो उसके स्थान पर टोल्ड रह जाएगा या आस्क्ड। नेक्स्ट है, यदि रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट ना हो, यदि ऑब्जेक्ट नहीं दिया हो, सीधा ही हे, ही से या he says या he said सीधा ही दिया गया हो, ऑब्जेक्ट ना हो, तो से को से हो या सेज हो, नो चेंज, इन्हें चेंज नहीं करेंगे। और टेल हो, टेल्स हो, इसे भी चेंज नहीं करेंगे। और इसी प्रकार यदि सेड दिया गया होगा तो सेड को भी सेड ही लिखेंगे, इसे भी चेंज नहीं करेंगे। नेक्स्ट रूल है हमारा, रिपोर्टिंग वर्ब के बाद लगाए गए कोमास। आपने देखा है कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद जब सेंटेंस शुरू होता है रिपोर्टेड क्लोज का, तो वहाँ उससे पहले कोमा लगा होता है, तो कोमा और उसके बाद जब वाक्य आरंभ होता है तो इन्वर्टेड कोमा दिया होता है, तो कोमा को भी हटा देंगे और इन्वर्टेड कोमास को भी हटा देंगे जब हम इनडायरेक्ट सेंटेंस बनाएंगे तब।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट रूल है reporting verb and reported speech को जोड़ने के लिए, यानी कि अभी तो हमारे पास कोमास थे, अब जब हमने कोमास को हटा दिया तो उसकी जगह हम क्या प्रयोग करेंगे, कंजक्शन। तो अब कंजक्शन हम क्या लगाएंगे, दैट। अभी जो हम सेंटेंस बनाने चाहेंगे उनमें दैट का प्रयोग करेंगे और फिर उसके बाद जैसे जैसे सम, आगे से आगे हम सेंटेंस बनाते जाएंगे कंजक्शन if का प्रयोग या डब्ल्यू एच वर्ड वो हम आगे आपको समय के हिसाब से जानकारी देते रहेंगे। तो that, if आदि लगाते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है डायरेक्ट स्पीच में दिए गए डिफरेंट सेंटेंसेस, यानी कि डिफरेंट तरह के सेंटेंसेस होते हैं, इंटेरोगेटिव होते हैं, असर्टिव होते हैं और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होंगे। जो भी सेंटेंस होंगे उन सबको असर्टिव सेंटेंसेस यानी कि साधारण वाक्यों में बदल देंगे। कभी भी सेंटेंस इंटरोगेटिव का सेंटेंस यदि है तो वो इनडायरेक्ट में इंटरोगेटिव नहीं रहता, वो साधारण वाक्य में बदल जाता है। तो इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे कि कोई भी तरह के सेंटेंस हों उनको हमेशा साधारण वाक्यों में ही बदलते हैं। अब इसके बाद हम आगे करने जा रहे हैं कि रिपोर्टेड स्पीच का फर्स्ट लेटर, आप हमेशा देखेंगे कि रिपोर्टेड स्पीच का फर्स्ट लेटर जो होता है वो कैपिटल दिया हुआ होता है, उसे इनडायरेक्ट स्पीच में स्मॉल लेटर में चेंज कर देते हैं। जब इनडायरेक्ट सेंटेंस स्पीच बनाते हैं हम तो वहाँ हम उसको स्मॉल लेटर में चेंज करते हैं। किंतु इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि यदि कोई प्रॉपर नाउन हो, प्रॉपर नाउन में जैसे किसी व्यक्ति का नाम, किसी स्थान का नाम दिया गया हो, तो उसे चेंज नहीं करते, उसे कैपिटल ही रहने देते हैं। उस बात को दर्शाने के लिए आपके सामने एग्जाम्पल दिया गया है, राम सेड हरी, अब हरी ग्रोस प्लांट्स। अब ये जो पूरा सेंटेंस था ये है आपका रिपोर्टेड स्पीच। और रिपोर्टेड स्पीच का जो फर्स्ट लेटर है हरी, हरी का एच, ये कैपिटल दिया गया है। अब जब हम इनडायरेक्ट सेंटेंस में इसे चेंज करेंगे तो राम सेड that, तो हरी का हरी ही रहेगा, एच कैपिटल ही रहेगा, हरी ग्रू प्लांट्स। बाकी मैं नियम के बारे में बात नहीं कर रही अभी, क्योंकि उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अभी सिर्फ ये बात बताई जा रही है कि जो कैपिटल लेटर में दिया गया था इसे हम चेंज नहीं करेंगे। यदि कोई प्रॉपर नाउन है, किसी जगह का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है, तो उन उसे हम कैपिटल लेटर में ही रहने देंगे।
इसके बाद नेक्स्ट नियम है हमारा रिपोर्टेड स्पीच में के प्रोनाउंस यानी कि सर्वनाम, टेंस, टाइम एंड प्लेस यानी कि उसमें जो समय दिया गया होगा, स्थान दिया होगा, उसको हम नियमानुसार चेंज करते हैं, चेंजेस करते हैं, उनमें बदलाव लाएंगे। अब उन्हें बदलाव लाने के लिए आगे हम आपके सामने टेबल बनाएंगे और टेबल के द्वारा आपको दर्शाएंगे कि प्लेस को कैसे बदला जाता है, टाइम को कैसे चेंज किया जाता है और टेंस को कैसे चेंज किया जाता है। ये इसके बहुत से अभी नियम हैं जिनके बारे में हम ही हम, अभी हमने आपको आगे जानकारी देनी है। तो आप इसको ध्यान से देखते रहें और वॉच करते रहें और इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते रहें। अब हम आपको बताने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, यानी कि सेंटेंस कितने प्रकार के हैं इसमें। तो सबसे पहला है हमारा असर्टिव सेंटेंसेस। असर्टिव सेंटेंस यानी कि साधारण वाक्य। अब साधारण वाक्य किस तरह के होते हैं? राम सेज या राम सेड भी हो सकता है। Children like to play, children like to play साधारण वाक्य है कि बच्चे खेलना पसंद करते हैं, बिल्कुल साधारण वाक्य है। ये कहलाता है असर्टिव सेंटेंस। इसमें अलग-अलग टेंस में सेंटेंस चेंज होते हैं, उनकी हेल्पिंग वर्ब भी चेंज होती है। दूसरा सन-, दूसरा जो है हमारा वो है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक जो या तो क्या, क्या से शुरू होते हैं या हिंदी वाक्यों के बीच में क्या क्यों आता है। जैसे example for Mohit said why were they late, तो यहाँ जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस बना है वो डब्ल्यू एच से बना है। तो ऐसे वाक्य होते हैं, ये कहलाते हैं interrogative sentence. Imperative sentence, imperative sentence वे होते हैं जो आज्ञा व प्रार्थना के लिए के सेंटेंस होते हैं। अब जैसे यहाँ दिया गया है she said do your work, do your work. अब ये क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से भी शुरू होते हैं, डू अथवा do not से भी स्टार्ट होते हैं और ये प्लीज से भी स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ ये दिया गया है जो do your work, ये हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हुआ है। इसके बाद अगला है ऑप्टेटिव सेंटेंस, यानी कि ऑप्टेटिव सेंटेंस जो प्रार्थना के, आशीर्वाद, कामना आदि के होते हैं। जब हम किसी की लंबी आयु की कामना करते हैं, ये सेंटेंस जो है प्लीज से, काइंडली से, इनसे स्टार्ट होते हैं। जैसे example for I said to her may you live long. अब यहाँ मे you live long, उसे लंबी आयु का आशीर्वाद दिया जा रहा है।
पांचवा है हमारा एक्सक्लेमेटरी। एक्सक्लेमेटरी यानी कि विस्मय बोधक सेंटेंस। विस्मय बोधक वे सेंटेंस होते हैं, ऐसा होता है कि कई बार हमें कोई चीज़ एकदम अचानक देखने पर बहुत अच्छी लगती है तो हमारे मुंह से निकलता है वाओ। इसी प्रकार यदि हम कोई दुख का समाचार सुनते हैं तो हमारे मुंह से निकलता है ओ नो। और कोई खुशी की बात होती है तो हम ओ हुर्रे ऐसे चिल्लाते हैं। तो ये ऐसे भाव होते हैं जो हमारे मन में अचानक पैदा होते हैं और हमारे मुंह से वाक्य बनकर निकलते हैं, तो वे कहलाते हैं विस्मय बोधक वाक्य। विस्मय बोधक में सेंटेंस दिया गया, Meena said what a beautiful house. What a beautiful house यानी कि एक घर को देखा है वो इतना सुंदर लगा है तो अचानक मुंह से निकला है कि what a beautiful house. और इनके अंत में एक्सक्लेमेटरी मार्क्स भी लगा होता है। तो ये आपको बताए गए हैं कि सेंटेंसेस कितने प्रकार के होते हैं। इसके बाद हम आगे आपको इसके टेबल्स, जो टेंस टेबल है और प्रोनाउंस की टेबल है और टाइम की टेबल जो है उसके बारे में आगे अगली वीडियो में जानकारी देने जा रहे हैं। और I hope कि आपको जितना भी मैंने बताया है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। Thank you.